तो स्टूडेंट्स, आज जो पोएम आपके सामने पेश है ये sir cecil spring rice की लिखी हुई poem I vow to thee my country है और इस वीडियो में इसकी एक्सप्लेनेशन जो है उसके ऊपर चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ ही इसकी जो बैकग्राउंड है, सेंट्रल पॉइंट है, इसके ऊपर भी बात होगी। सबसे पहले हम आते हैं जो बैकग्राउंड है इस पोएम की। I vow to thee my country ये एक ब्रिटिश patriotic हिम है। हिम से मतलब है एक ऐसी पोएम जिसमें जय जयकार हो रही हो, जिसमें गुणगान हो रही हो किसी चीज़ के बारे में, और patriotic से मतलब हो गया देशभक्ति। तो देशभक्ति के गुणगान से भरी हुई ये पोएम है और ये जो पोएट थे इसके, ये एक ब्रिटिश डिप्लोमेट थे और इन्होंने इस पोएम को 1908 और 1912 के बीच में लिखा था। लेकिन जिस तरीके से ये पोएम आजकल जो इसकी धुन बजाई जाती है या इसे गाया जाता है, उस म्यूजिकल कंपोजिशन की रचना जो है 1921 में हुई थी, जिसमें Gustav Holst ने म्यूजिक दिया था। तो यहाँ पे जो ओकेजन्स होते हैं, राष्ट्रीय ओकेजन्स यूके में या ब्रिटेन में, तो उन अवसरों पर इस कविता की धुन को या इसे बजाया जाता है। और इस कविता में पोएट ने ये दिखाने की कोशिश की है कि कैसे एज ए Christian आपके पास वफादारी या लॉयल्टी के लिए दो चीज़ें होती हैं। एक होती है आपकी मातृभूमि या आपका देश, और एक होता है वो ईश्वर जिसने आपको बनाया है। तो ये जो है इसका सेंट्रल पॉइंट है। तो चलिए इसे देखते हैं line by line. I vow to thee my country, all earthly things above. I vow to thee, vow झुकता हूं, दी से मतलब है यू, तुम्हारे आगे, ए मेरे देश मैं झुकता हूं तेरे आगे, उन सभी अर्थली चीजों को परे रखकर। मतलब अर्थली चीजों से यहां मतलब है वो चीजें जो धन दौलत माया जिसे कहा जाता है, इन चीजों को हटाकर, क्योंकि इन अर्थली चीजों की कोई वैल्यू नहीं है तेरे आगे, तू ही सबसे ऊपर है। तो इन सभी चीजों से ऊपर उठकर मैं तुझे प्यार करता हूं। Entire and whole and perfect the service of my love. और ये जो लॉयल्टी है मेरी, ये जो देशभक्ति है मेरी, ये सबसे ऊपर है, परफेक्ट है। और मैं तेरे लिए जो मेरी सेवा की भावना है, वो सेवा की भावना जो कि मेरे अंदर तेरे प्यार से जागी है, उसे लेकर मैं तेरे सामने खड़ा हूँ। The love that asks no questions, the love that stands the test, that lays upon the altar the dearest and the best. ये जो मेरा प्यार है मेरे देश के लिए, वो एक ऐसा प्यार है जो क्वेश्चन नहीं पूछता। वो एक ऐसा प्यार है जो हर तरीके की मुसीबतें अगर आती हैं तो उन्हें झेलने के लिए तैयार रहता है। ये एक ऐसा प्यार है जो तेरी वेदी पर, आल्टर का मतलब होता है एक तरीके की चौखट हो गई। जब आप चर्च में जाते हैं तो वहाँ पे एक आल्टर होता है, एक जगह होती है जिसके पीछे ईश्वर की मूर्ति वगैरह या फोटो वगैरह रखी होती हैं। तो उस वेदी पे मैं बिछाता हूँ तेरे आगे अपने आप को, मतलब मैं पूरी तरह से अपने आप को समर्पण करता हूँ तेरे आगे, उस प्यार के साथ जो कि सबसे प्यारा है, वो प्यार जो कि सबसे अच्छा है। तो जो मेरे अंदर जो बेस्ट क्वालिटी है वो मैं तुझे बिना किसी क्वेश्चन के, बिना किसी झिझक के रख सकता हूँ। The love that never falters, the love that pays the price. ये जो लव है मेरा, ये फाल्टर नहीं करता। फाल्टर से मतलब है डगमगाता नहीं है, कैसी भी मुसीबत आ जाए। और अगर इस लव के लिए मुझे कीमत चुकानी पड़ती है, अपने आप को तेरे हवाले करके, अपने आप को तेरे लिए शहीद करके, तो उसके लिए मैं पूरी तरह से तैयार हूँ। The love that makes undaunted the final sacrifice. और ये जो मेरा प्यार है तेरे लिए, ये अनडॉन्टेड है, इसमें कोई झिझक नहीं है, कोई डर नहीं है। और अगर फाइनल सेक्रीफाइस से यह मतलब है अगर मुझे तेरे लिए अपने आप को कुर्बान भी करना पड़े तो उसमें भी मैं हमेशा आगे रहूंगा। And there is another country I have heard of long ago, most dear to them that love her, most great to them that know. अब यहाँ तक बात हो रही थी उस देश की जहाँ पे पोएट रहता है, मतलब इस पृथ्वी पे बसे हुए एक देश की, मतलब ब्रिटेन की। लेकिन अब पोएट का मतलब है उस देश की तरफ जो कि ईश्वर का घर है। और पोएट कहता है कि मैंने उस देश के बारे में भी बहुत पहले सुना हुआ था, जो कि इसी देश की तरह जहां मैं रहता हूं, जो मुझे प्यारा है, और ये जो देश है उन लोगों को बहुत ही भाता है, बहुत ही प्यार आता है इस देश पे जो इसे जानते हैं। तो जैसे किसी इंसान की जब परवरिश होती है तो उस परवरिश में उसे अपने धर्म के बारे में बताया जाता है, उसे अपने कल्चर के बारे में बताया जाता है। तो इसी तरह पोएट ने भी बचपन से इस बात को सुना है कि एक ईश्वर का घर है, एक ईश्वर है जो उसका है। और इसीलिए पोएट ने यह कहा है कि इस देश के बारे में मैंने बहुत पहले से सुना हुआ है। We may, we may not count her armies, we may, we may not see her king. तो हम शायद उसकी आर्मीज को जान सकते हैं और हो सकता है नहीं भी जान सकते। तो आर्मी से यहाँ मतलब है गॉडली जो पावर्स होती हैं। हो सकता है कि हमें पता हो कि वो कितना पावरफुल है, और ये भी हो सकता है कि शायद हम कभी ना जान पाएं कि वो कितना पावरफुल है। हो सकता है कि उस ईश्वरीय जगह का जो मालिक है वो कैसा होगा देखने में, कौन होगा, शायद हम जान सकते हैं, किसी को पता भी हो, किसी ने अनुभव किया, और हो सकता है कि इस बात को हम कभी न जान पाएं क्योंकि वो सबसे ऊपर है, सबसे अलग है, सबसे जुदा है। Her fortress is a faithful heart, her pride is suffering. और ये जो देश है, ये जो ईश्वरीय घर है, उसका जो फोर्ट्रेस, उसका जो सबसे मजबूत जो हिस्सा है वो कौन है? वो ऐसा दिल है जो भक्ति से भरा हुआ है, जिसमें निष्ठा है, जिसमें फेथफुलनेस है। और इस देश का गर्व कहाँ रहता है? इस देश का गर्व रहता है ऐसे दिल में जो हमेशा मुसीबतों के लिए तैयार रहता है, जिस पे मुसीबतें पड़ती हैं। कहते हैं ना कि जब कष्ट होता है तभी आपको ईश्वर के दर्शन मिलते हैं, या ईश्वर उन्हें कष्ट देता है जिसे वो प्यार करता है। तो ऐसी चीज़ें जो हैं इस कविता के माध्यम से भी पोएट ने दिखाने की कोशिश की है। And soul by soul and silently her shining bounds increase. और एक से दूजा, दूजे से तीजा, सोल बाय सोल, एक आत्मा से दूसरी आत्मा, और धीरे धीरे उसकी जो शाइनिंग बाउंड्स, उसकी जो बाउंड्री है, उसका जो एरिया है इस देश का, जो ईश्वरीय देश है, वो धीरे धीरे बढ़ रही है। तो यहाँ पे एक थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट ये है कि देखिए 1912 के आसपास ब्रिटेन की बहुत सारी जगहों पे कॉलोनीज थीं, अपना साम्राज्य था, और इन साम्राज्य में ब्रिटेन ने अपने धर्म को फैलाया, अपनी भाषा को फैलाया। तो यहाँ पे पोएट के कहने का मतलब ये है कि इस तरह क्रिश्चियनिटी जो है धीरे-धीरे दूसरी जगह पे भी पहुँच रही है और बहुत साइलेंटली पहुँच रही है, लोग इसे अपना रहे हैं। And her ways are ways of gentleness and all her paths are peace.
और इस ईश्वरीय घर के या इस ईश्वरीय देश के जो रास्ते हैं, मतलब जिस तरीके से ये पेश आता है, जिस तरीके से ये अपने आप को दिखाता है, ये जो है बहुत ही प्यार से भरा हुआ जेंटलनेस, और इसके जो रास्ते हैं वो हमेशा शांति से भरे हुए हैं। तो ये जो है पोइट्स की अपनी खुद की ओपिनियन है कि किस तरह क्रिश्चियनिटी जो है किस तरीके का धर्म है। तो दोस्तों ये थी इसकी एक्सप्लेनेशन, तो होपफुली आपको इसे समझने में आसानी हुई हो। बताइए कैसा लगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे जल्दी। बाय।